आज की खेती है तो हभी है आमने इसमें कुन सी खरपत्वर नाशक का छड़काव किया था इसकी सभी की जानकारी जैसे कि हमने टरकास उपर 25 ml और जो घोल की दवाई होती है उसको 10 ml यूज करना होता है तो किसान भाईयो आप यहाँ देख सकते है यहाँ पर यह गाजर घास यहाँ पर यह गाजर घास खरपत्वार के रूप में बहुत अधिक हो गया था यह जो पूरा प्लाट है इसमें पूरी तरह से पूरा गाजर घास बहुती अधिक मातरा में उगा था तो हमने इसमें 15 ml घोल की दवाई का स्प्रे करा तो अभी आप देख सकते है कि इसमें कही कही फिर भी कही कही जगा पर थोड़ा बुद्द गाजर घास चूटा है आप देख سकते हैं इसमें गाजर घास के आलावा कोई भी खरपतवार बहुती कम दीखेगा इसमें अश्चेवल खरपतवार में रूप में गाजर घास ही दिखेगा आपको तो जो बचा हुआ गाजर घास है तो किसान भाईयो इसको हम लेबर की सहायता से इसको खेट से बाहर नरसरी से निड़ाई गुड़ाई कर लें तो किसान भाईयो अभी हम बताने जा रहे हैं कि एक महिने की प्याच की फसल में रासायनिक उर्वरक खाद का उपयोग कैसे करें तो किसान भाईयो आपको जो रासायनिक खाद होते हैं उसमें 10,26,26 और यूरिया का चैन करना चाहिए यहाँ पर यह जो आप प्लोट देख रहे हैं हमने यहाँ पर दो बोरी 10,26 और दो बोरी यूरिया का चैन का चैन का चैन का तो किसान भाईयो अभी आप देखिए अभी इसको जो हमने जो बैसल डोस दिया था उसका परियनाम सामने आ गया है और कितनी अच्छी तरह से अभी यह ग्रोध करने लग गई है प्याच की फसल को आपको ध्यान रखना होता है कि इसमें सीचाई का प्रबंद भी सही ढंग से होना चाहिए इसमें पानी की आउशकता बहुत अधिक नहीं होती है इसमें पानी की आउशकता बहुत कम होती है तो किसान भाईयो आपको प्याच की फसल में 10-10 दिन के अंतराल पर सिचाई करना चाहिए जैसे अगर आपने पहले नरसरी ट्रांस्प्लांट कर रही है और तो उसमें शुरू में कारीबन 3-4 दिन कंटिन्यू पानी देते रहे ताकि उसके बाद उसमें जो प्याच की पूदी की जो जड़ होती है वो अच्छी तरह से सेट हो जाती है उसके पच्छात आप उसमें पानी के जो सिचाई होती है वो ददद दिन के अंतराल पर सिचाई करने की योस्ता बनाए तो किसान भाईयो अभी इसमें आगर आपको थ्रिप्स या माइट्स के लिए कोई स्प्रे लेना है तो इसके लिए भी हम नेक्स्ट उडियो बनाएगे जिसमें हम इस्प्रे के साथ में उडियो बनाएगे और आपको दिखाएगे कि कैसे प्याज में थ्रिप्स और महू मच्छर की रोक थाम की जाती है अभी फिलाल इसमें कोई ज्यादा समस्या नहीं है फिर भी हम इसमें पहला इस्प्रे करेंगे क्योंकि इसमें जो थ्रिप्स होती है उसमें थ्रिप्स की बढ़वार ज्यादा नहों तो हमारे यूटुब चैनल के साथ बने रहे और प्याच की पूरी-पूरी जानकारी प्राप्तकर करते रहे अभी के लिए इतना है किसान भाईयो धन्यवाद